हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? Now imagine अब एक ऐसी कंपनी अपना Stock Split लेकर आ रही है जिसके शेयर की मार्केट प्राइस ऑलमोस्ट 22 रुपीस के आसपास की है। उस कंपनी के शेयर की फेस वैल्यू वो दस रुपए की है एंड उस कंपनी की टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन वो सिर्फ 55 करोड़ रुपीस की है। एंड अब वो कंपनी अपना Stock Split लेकर आ रही है। Yes, I am talking about Supreme Engineering Limited. इस कंपनी ने आज एनएससी में अराउंड ट्वेल्व ओ क्लॉक फाइलिंग की है दैट ये कंपनी थर्टीन जनवरी को अपनी बोर्ड मीटिंग करेगी एंड उस बोर्ड मीटिंग में Stock Split को डिस्कस करेगी। इस कंपनी ने ये फाइलिंग तो अराउंड ट्वेल्व ओ क्लॉक की थी, बट इस कंपनी के शेयर प्राइस में अपर सर्किट वो दस बजे के आसपास ही लग गया था। अब जब भी कोई कंपनी इस तरह का कॉर्पोरेट एक्शन अनाउंस करती है तो उस कंपनी के शेयर प्राइस में एक अच्छी खासी रैली देखने को मिलती है। इस कंपनी के केस में क्या होगा, मेरे हिसाब से आपको इस कंपनी से दूर रहना चाहिए। See, market capitalisation wise, free float wise ये कंपनी काफी छोटी कंपनी है एंड इस तरह की कंपनीज को ऑपरेटर्स वो इजीली टारगेट करके इस कंपनी के शेयर प्राइस को इजीली मैनिपुलेट कर सकते हैं। अब इस कंपनी ने एनएससी में ये फाइलिंग तो अराउंड बारह बजे के आसपास की थी, बट इस कंपनी के शेयर में अराउंड दस बजे के आसपास ही अपर सर्किट लग गया था। एंड अगर आप कहीं ये सोचते हो that market में इनसाइडर ट्रेडिंग नहीं होती तो ये आपकी बहुत बड़ी गलत फहमी है। एंड अगर आप इस कंपनी की मार्केट कैपिटलाइजेशन देखो, इस कंपनी का फ्री फ्लोट देखो, तो इस कंपनी के शेयर को मैनिपुलेट करना बड़ा ईजी है। I mean इसी तरह की कंपनीज होती हैं, जब आप उन कंपनीज के शेयर परचेस करना चाहते हो तो आप उन्हें खरीद नहीं पाते एंड जब आपको उन कंपनीज के शेयर्स को बेचना होता है तो आप उन शेयर्स को बेच भी नहीं पाते एंड जिस प्राइस पर आपकी एंट्री होती है उससे सिग्निफिकेंट अमाउंट से उस कंपनी का शेयर प्राइस डाउन हो जाता है एंड आप उसमें फंस कर रह जाते हो। एंड इस कंपनी के साइज को देखते हुए ये भी इसी तरह की एक कंपनी लगती है। आई मीन आप खुद देखिए, इस कंपनी के शेयर की मार्केट प्राइस ऑलमोस्ट 22 रुपीस की है एंड इस कंपनी के शेयर की फेस वैल्यू दस रुपए की है। तो Stock Split के लिए इस कंपनी के पास तीन ऑप्शन है। या तो ये कंपनी अपने एक शेयर को पांच पांच रुपए की फेस वैल्यू के दो शेयर में कन्वर्ट कर सकती है, या फिर दो दो रुपए की फेस वैल्यू के पांच शेयर में कन्वर्ट कर सकती है, या फिर एक एक रुपए की फेस वैल्यू के दस शेयर्स में कन्वर्ट कर सकती है। अगर ये कंपनी पांच पांच रुपए के दो शेयर में कन्वर्ट करती है तो आफ्टर स्प्लिट इस कंपनी का शेयर प्राइस होगा अराउंड इलेवन रुपीज के आसपास का। एंड ऐसे ही अगर ये कंपनी दो दो रुपए के पांच शेयर्स में कन्वर्ट करती है तो इस कंपनी का शेयर प्राइस पांच रुपए से कम होगा। एंड ऐसे ही अगर ये कंपनी एक एक रुपए के दस शेयर्स में कन्वर्ट करती है तो आफ्टर स्प्लिट इस कंपनी का शेयर प्राइस दो रुपए के आसपास होगा। एंड मार्केट में पांच, दस, बीस, पचास रुपए वाले ऐसे कौन कौन से शेयर्स हैं जिनको ब्रोकरेज हाउस अपनी रिसर्च पर्पज से कवर करते हैं या फिर उनमें इन्वेस्टमेंट करने की एडवाइस देते हैं। There are very few selected shares and उनमें ये कंपनी तो बिल्कुल भी नहीं है। But still if you want to take chance तो आपको इस कंपनी में सिर्फ उतने पैसे लगाने चाहिए जिनके फंसने पर आपको ज्यादा दुख ना हो। सी, अगर आप किसी शेयर में फंसते हो, आपकी इन्वेस्टमेंट सिग्निफिकेंट अमाउंट से कम हो जाती है तो दुख तो होता है, बट अगेन आपको इस कंपनी में सिर्फ वो पैसे लगाने चाहिए जो अगर फंस गए तो वहां पर आपको ज्यादा दुख ना हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए हो तो इसे लाइक शेयर जरूर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.